बिहार में छह साल बाद शिक्षक पात्रता परीक्षा TET 2017 का आयोजन रविवार को किया जा रहा है। राज्य में 348 केंद्रों पर परीक्षा आयोजित की गई, जिसमें पूरे बिहार में से दो लाख तियालीस हज़ार चार सौ उनचास अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं। वहीं शिक्षक पात्रता परीक्षा शुरू होते ही राज्य में कई जगहों पर प्रश्न पत्र और उत्तर लीक होने की चर्चा है। सोशल मीडिया पर प्रश्न पत्र और उत्तर के वायरल होने की खबर है। हालाँकि इसकी पुष्टि अभी नहीं हो पाई है। TET के ये वायरल उत्तर सही है या नहीं, इस बारे में बोर्ड के उच्च अधिकारी फ़िलहाल कुछ भी बोलने से कतरा रहे हैं। बोर्ड की ओर से कहा गया है कि परीक्षा खत्म होने के बाद ही बताया जा सकेगा कि प्रश्न पत्र लीक हुआ है या नहीं। अभी इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। वहीं एक मुख्य समाचार पत्र के वेबसाइट में छपी रिपोर्ट के मुताबिक जमुई ज़िले के शिक्षक पात्रता परीक्षा के वायरल प्रश्न पत्र व उत्तर सही पाए गए। जमुई के एक वरिष्ठ अधिकारी के हवाले से बताया गया कि मिलान करने पर कई प्रश्न व उत्तर सही मिले, इसकी जांच की जा रही है। बता दें कि एक के बाद एक बिहार में होने वाली परीक्षाओं के प्रश्न पत्र और वायरल होने की घटनाएँ सामने आई हैं। वायरल होने की चर्चा से एक बार फिर इस परीक्षा पर संकट मंडराने लगा है, जिसको लेकर कैंडिडेट टेंशन में है। इससे पहले भी बिहार में हुई कई बड़ी परीक्षाओं से जुड़े प्रश्न पत्र सोशल मीडिया में वायरल होने की खबरें आई थी, जिसमें कुछ में सच्चाई थी तो कुछ में अफवाहें। और भी खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।